हेलो दोस्तों, तो स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल Mission2 पे। तो स्टूडेंट्स, आज मैं class 9th का model set 1 विज्ञान का लेकर आया हूँ, ठीक है। और आपका न्यूज़ की तरफ से, जैक की तरफ से न्यूज़ जो आया है, 14 मई से पहले टर्म 1 का एग्जाम ले लेगा, ठीक है। तो हम लोग 14 मई से पहले सारे सब्जेक्ट को एक एक करके रिवीजन करते हैं, ठीक है। आज हम लोग मॉडल सेट विज्ञान का फर्स्ट सेट को देखते हैं, ठीक है। और इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा, अच्छी तरह से समझ में आने वाला है, ठीक है। पहला क्वेश्चन इसमें क्या है, निम्न में कौन सदिश नहीं है, ठीक है। तो सदिश क्या होता है, जिसमें दिशा होती है, और अदिश क्या होता है, जिसमें दिशा नहीं होता है। तो विस्थापन में क्या है हमारा, सदिश है, हाँ, तो ये सदिश है, इसमें दिशा होती है, ठीक है। त्वरण में हमारा सदिश होता है ना, हाँ, इसमें भी हमारा दिशा होती है, वेग में भी दिशा होती है, दूरी में यहाँ क्या है ना, दिशा नहीं होता है। और हम लोग को यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछ दिया, सदिश नहीं है, तो हमारा दूरी ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग को देखिए 2 नंबर को, 2 नंबर में हमारा क्या दिया हुआ है कि वेग में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं। तो आप लोग इसको याद भी किए होंगे, वेग परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं हम लोग, त्वरण कहते हैं। तो सिंपल से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, बी नंबर, ठीक है। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, थर्ड नंबर। थर्ड नंबर क्या कह रहा है, चाल और वेग का मात्रक क्या है। तो चाल और वेग का जो मात्रक है हमारा है मीटर पर सेकंड, तो इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। और बी नंबर में क्या बोल रहा है यहाँ पे कि मीटर पर सेकंड स्क्वायर है ना, तो ये हमारा त्वरण का एसआई मात्रक है, ठीक है। और न्यूटन क्या है, किसका है, बल का एसआई मात्रक है, ठीक है। तो यहाँ पे हमको चाल और वेग का पूछ रहा है तो मीटर पर सेकंड आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं, ऑडोमीटर क्या मापता है। तो सबसे पहले दोस्तों जान लीजिए ऑडोमीटर क्या होता है। जो गाड़ी लगा, गाड़ी होता है ना, बाइक, बाइक में के आगे जो लगा होता है मीटर, वो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, ऑडोमीटर। और ये किस चीज़ को मापता है हम लोग का, दूरी को मापता है। किसको मापता है, दूरी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर, ठीक है। 5 नंबर को हम लोग देखते हैं। 5 नंबर हमारा क्या कह रहा है, 20 मीटर पर सेकंड का किलोमीटर प्रति घंटा के मान क्या होगा। तो बहुत से आसान सवाल है दोस्तों, ठीक है। जब भी मीटर पर सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटा में बोलेगा तो हम लोग किस, किसको इंटू, कितना से इंटू करेंगे, अठारह बटा पाँच से। तो 20 को इंटू करेंगे हम लोग अठारह बटा पाँच से, तो कितना हो जाएगा, पाँच चौके बीस और अठारह चौके बहत्तर, तो 72 किलोमीटर क्या हो जाएगा प्रति घंटा। ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा हमारा, बी नंबर। ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, बी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ध्यान रखना दोस्तों कि अगर मीटर पर सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटा करेगा तो वहाँ पे अठारह बटा पाँच से हम लोग क्या करेंगे, मल्टीपल करेंगे। लेकिन अगर किलोमीटर से प्रति घंटा की तरफ जाएगा, किलोमीटर से प्रति घंटा की तरफ जाएगा तो हम लोग क्या करेंगे, पाँच बटा अठारह, यानी कि छोटा से बड़ा की तरफ जाएगा तो अठारह बटा पाँच और ब-, बड़ा से छोटा की तरफ आएगा तो हम लोग पाँच बटा अठारह को करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक कार की चाल 15 मीटर दूरी तय करने में 18 किलोमीटर प्रति घंटा से 36 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती है, तो कार का त्वरण ज्ञात करना है, ठीक है। एक्सेलरेशन यहाँ पे ज्ञात करना है। तो यहाँ पे दूरी दे दिया गया है और यहाँ प्रारंभिक वेग और अंतिम वेग दे दिया गया है, ठीक है, यू और भी दोनों दे दिया है। तो यहाँ पे देखो दोस्तों कि जो दूरी दिया हुआ है हमारा मीटर में दिया हुआ है, देखो दूरी मीटर में दिया हुआ है और ये जो वी और यू दिया हुआ है किलोमीटर। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, किलोमीटर को हम लोग क्या किसमें चेंज करेंगे, मीटर पर सेकंड में इसको चेंज करेंगे। तो आइए हम लोग सबसे पहले यू को निकालते हैं, प्रारंभिक वेग को निकालते हैं। तो यू इज इक्वल टू क्या है हमारा अठारह, अठारह को किसमें चेंज करना है हम लोग को, तो मीटर पर सेकंड में। तो मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए क्या बोले थे, पाँच बटा अठारह से मल्टीपल करेंगे, तो अठारह से अठारह कट गया तो 5 मीटर पर सेकंड हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे यू निकालते हैं तो यू का हमारा कितना हो जाएगा, अंतिम वेग कितना हमारा 36, तो 36 लिखेंगे यहाँ पे, और इसमें भी मीटर पर सेकंड में करना है तो पाँच बटा अठारह करेंगे, ठीक है। तो अठारह दूनी कितना हो जाएगा 36 और पाँच दूनी दस, है ना, तो पाँच दस मीटर पर सेकंड स्क्वायर। हमारा यू निकल गया पाँच और भी कितना निकल गया दस, ठीक है। तो इसी तरह से हम लोग देखते हैं, इसका एक फॉर्मूला है उसमें हम लोग बैठाते हैं इसको, ठीक है। इसका एक फॉर्मूला होता है हमारा वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S, ठीक है। तो भी हम लोग अभी कितना निकला था बताओ, दस, दस निकला था ना, दस का स्क्वायर कर देंगे, और यू कितना निकला था पाँच, पाँच का स्क्वायर कर देंगे, और टू ए कितना दिया हुआ था, ए तो निकालना है एक्सेलरेशन, है ना। एस स्पीड देखो यहाँ पे, यहाँ पे दिया हुआ है, अच्छा दूरी यहाँ पे दिया हुआ है ना, स्पीड नहीं दूरी, तो दूरी कितना दिया हुआ है पंद्रह दिया हुआ है। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो दस दें के सौ हो जाएगा, और ये पाँच पच्चीस ये इधर आके माइनस में हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा कितना बचेगा पंद्रह दूनी तीस ए बचेगा। अब यहाँ पे घटाएंगे तो कितना बचेगा सेवेंटी फाइव, और ये थर्टी इधर आके किस में हो जाएगा डिवाइड में हो जाएगा, और यहाँ पे ए बचेगा। तो इसको अगर हम लोग काटते हैं तो आ जाएगा हमारा टू पॉइंट फाइव, कितना आ जाएगा two point five, two point five हमारा आ जाएगा। तो टू पॉइंट फाइव मीटर स्क्वायर किसमें हमारा ऑप्शन नंबर एन में है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा option number A. Next question को हम लोग देखते हैं, बल का एसआई मात्रक क्या है। तो बहुत ही आसान सवाल है दोस्तों, ठीक है। बल का एसआई मात्रक क्या है हमारा न्यूटन, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारा, एक न्यूटन किसके बराबर होता है। तो एक न्यूटन जो हमारा होता है एक केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो ऑप्शन नंबर इसका सी ए राइट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तीन पिंड ए बी सी के द्रव्यमान क्रमशः पाँच दो दस के जी दिया हुआ है, किसका जड़त्व सबसे कम होगा। तो ध्यान रखना दोस्तों कि ए का जो दिया हुआ है हमारा क्रमशः करके दिया हुआ है ना, तो एक पाँच के जी दिया हुआ है, बी दो के जी और सी कितना दिया हुआ है दस के जी। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखते हैं कि अगर ट्रेन का बात करते हैं, ट्रेन सबसे भारी होता है ना, सबसे भारी होता है तो उसका जड़त्व भी क्या होगा अधिक होगा, जो कम भारी होगा वो उसका जड़त्व कम होगा। तो यहाँ पे देख लो दोस्तों कि किसका कम भारी है, ठीक है। तो यहाँ पे भारी हमारा सबसे भार किसका कम है, बी का है, तो इसका जड़त्व कम होगा, और सबसे अधिक कितना होगा दस। तो यहाँ पे हम लोग को कम पूछा है तो कम हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं दोस्तों, टेन नंबर, एक केजी द्रव्यमान पर एक न्यूटन बल लगाने पर उत्पन्न त्वरण का मान कितना होगा। तो यहाँ पे मास भी दे दिया है और फोर्स भी दे दिया हुआ है, हम लोग को एक्सेलरेशन निकालना है। तो इसका एक फॉर्मूला होता है दोस्तों, ठीक है, क्या होता है इसका एक फॉर्मूला, एम यानी इसका जो फॉर्मूला होता है एफ, रुको एक मिनट, हाँ, एफ बराबर एम इंटू ए होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या क्या दिया हुआ है, फोर्स दिया हुआ है कि हाँ दिया हुआ है, वन न्यूटन निकाल लगा रहा है, एम दिया हुआ है मास, हाँ एक के जी दिया हुआ है, एक्सेलरेशन हम लोग को निकालना है, तो ये इंटू में इधर आके किसमें हो जाएगा दोस्तों, डिवाइड में हो जाएगा, one by one is equal to A, तो ए हम वन हो जाएगा हमारा ए, हमारा त्वरण कितना निकल जाएगा, वन निकल जाएगा, है ना। इसका, इसका आंसर कितना हो जाएगा, वन मीटर पर सेकंड स्क्वायर। इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा डी नंबर। क्योंकि हम लोग त्वरण का हम लोग जान चुके थे, त्वरण का एसआई मात्रा क्या होता है, मीटर पर सेकंड। यहाँ पे आप लोग गड़बड़ाइएगा मत कि यहाँ पे मीटर सेकंड ए में भी दिया हुआ है और यहाँ डी में दिया हुआ है मीटर पर सेकंड, एक यहाँ पे दिया हुआ है एक वहाँ पे भी दिया है, लेकिन यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि त्वरण का एसआई मात्रा क्या होता है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो उसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं इलेवन नंबर को, न्यूटन के गति का पहला नियम से मिलता है। तो न्यूटन का पहला नियम, पहला नियम को हम लोग जड़त्व का नियम भी कहते हैं, जड़त्व का परिभाषा भी मिलता है, तो ऑप्शन नंबर इसमें बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग बारह नंबर को, न्यूटन गति का कौन सा नियम बल मापने का सूत्र मिलता है। तो इसमें हम लोग किसका मिलता है, दूसरे नियम से हम लोग इसको बल मापने का सूत्र मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग थर्टीन नंबर, जी का मान कितना होता है? जी का मान कितना होता है? तो जी का मान हमारा यहाँ होता है nine point eight metre per second square. इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा? बी नंबर, ठीक है, इसका राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। साठ के जी द्रव्यमान किसी मनुष्य का चंद्रमा का भार कितना होगा? ठीक है, तो साठ के जी द्रव्यमान वाले मनुष्य का चंद्रमा पर भार कितना होगा? ठीक है, तो इसको सबसे पहले हम लोग इसका वर्क निकाल लेते हैं, क्या होता है। तो एक फॉर्मूला होता है हमारा डब्ल्यू बराबर, डब्ल्यू बराबर क्या होता है, एम इंटू जी। सबसे पहले इसको न्यूटन में चेंज कर लेंगे, है ना, केजी को न्यूटन में चेंज कर लेंगे तभी इसका आंसर आएगा हमारा, ठीक है। तो एम कितना दिया हुआ है हमारा, मास कितना दिया हुआ है साठ, और देखो यहाँ पे ग्रेविटेशन कितना दिया हुआ है दस मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा छः सौ न्यूटन। तो ये जो हमारा आया ना, ये हमारा पृथ्वी पे आया है, ठीक है। इसको चंद्रमा पे भार कितना होगा, तो ध्यान रखना दोस्तों, जो भी हमारा जो पृथ्वी में जितना भार का होता है उसका वन बाय सिक्स हमारा चंद्रमा का होता है। तो छः सौ का हम लोग क्या निकालेंगे, वन बाय सिक्स, तो कितना निकल जाएगा बताओ, वन बाय सिक्स, तो यहाँ से काट देंगे तो कितना हो जाएगा सौ, सौ न्यूटन हमारा क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा सौ न्यूटन। यहाँ पे देख लो कितना नंबर पे है, तो सी, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हम लोग का सौ निकल गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग, क्या है, शरबत बनाते समय चीनी, पानी में चीनी मिलाने पर पा, ची, पानी और चीनी मिल जाता है, यह पदार्थ के कणों के किस गुण को दर्शाता है? तो ये हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है तभी क्या होता है, पानी और चीनी मिल जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग, सोलह नंबर को, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ का उदाहरण है? तो इसमें पदार्थ कौन सा है हमारा, ठीक है। तो विचार, कोई चीज सोच रहे हैं हम लोग, ऐसा कोई पदार्थ है नहीं है, शीत है नहीं है, शीतल पेय स्नेह, स्नेह का मतलब होता है प्यार, ठीक है, प्यार वगैरह जो अपने माँ को बेटे से जो प्यार करते हैं वो सब हमारा स्नेह हो गया, ठीक है। और ये हमारा शीतल पेय जो हमारा जो भी कोल्ड ड्रिंक वगैरह हो गया, माजा थम्स अप जो आप लोग पीते हैं, है ना, ये हमारा क्या हो जाएगा, पदार्थ हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर हमारा सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग, सत्रह नंबर को, दो विभिन्न पदार्थों के कणों का स्वतः मिलना क्या कहलाता है? तो ये हमारा होता है विसरण। दो विभिन्न पदार्थ अगर हम लोग स्वतः मिल जाता है, बिना मिलाए मिल जाता है, तो वो क्या होता है, हमारा विसरण होता है। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, पानी में अगर हम स्याही को डाल देते हैं तो ऑटोमेटिक मिल जाता है, तो इस जो ये गुण होता है ये क्या कहलाता है, विसरण गुण कहलाता है, ठीक है। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। एटीन नंबर को हम लोग देखते हैं क्या है, किसी तत्व के द्रव्यमान की प्रति इकाई आयतन को क्या कहते हैं, ठीक है। किसी तत्व की द्रव्यमान की प्रति इकाई इकाई आयतन को क्या कहते हैं, तो बताओ दोस्तों इसका क्या हो जाएगा, घनत्व हो जाएगा, ठीक है। घनत्व का परिभाषा भी अगर लिखने बोल देगा तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, किसी तत्व के द्रव्यमान की प्रति इकाई के आयतन को क्या कहते हैं हम लोग, घनत्व कहते हैं, है ना। चलो इसका राइट आंसर हमारा ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग, दो ग्राम हाइड्रोजन सोलह ग्राम ऑक्सीजन के साथ मिलकर अठारह ग्राम जल का निर्माण करता है, यह किस नियम को प्रदर्शित करता है, ठीक है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा ए नंबर, द्रव्यमान संरक्षण का नियम। कहने का मतलब जो अभिकारक साइड जितना अणु होगा उधर हमारा ये उत्पाद के साइड जितना होगा वो हमारा द्रव्यमान संरक्षण का नियम दर्शाता है, ठीक है। चलो तो इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग, बीस नंबर को, जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन के द्रव्यमान का अनुपात सदैव वन अनुपात एट होता है, यह किस नियम को दर्शाता है? तो ये हमारा जो दर्शाता है स्थिर अनुपात का नियम, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे एक लीटर पानी ले लो, दो लीटर ले लो, दस लीटर ले लो, बीस लीटर ले लो, कितना भी ले लो, लेकिन जिसका इसका अनुपात जो होगा ना हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का, तो एक अनुपात आठ में होगा। एक हाइड्रोजन होगा तो ऑक्सीजन हमारा आठ होगा, ठीक है। एक भाग हाइड्रोजन होगा तो आठ भाग क्या होगा, ऑक्सीजन हो जाएगा।
तो ये हमारा स्थिर अनुपात का नियम होता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। परमाणु त्रिज्या को किस मात्रक से मापते हैं? तो परमाणु त्रिज्या को जो हम लोग मापते हैं नैनोमीटर से मापते हैं। किससे मापते हैं? नैनोमीटर से। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। चलिए 22 को देखते हैं, परमाणु द्रव्यमान को किस इकाई में मापते हैं? तो परमाणु द्रव्यमान जो हम लोग मापते हैं किससे मापते हैं हम लोग परमाणु द्रव्यमान? तो ये यूनिट से मापते हैं, हम लोग को यू से मापते हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तेईस नंबर देखते हैं, किस पदार्थ का सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र रूप में रह सकता है क्या कहलाता है? तो ये हमारा जो इसका हो जाएगा अणु हो जाएगा, जो स्वतंत्र रूप में रह सकता है। हालांकि देखो दोस्तों, ये जो हम लोग कोई भी पदार्थ का जो सबसे छोटी इकाई सूक्ष्मतम कण जो होता है परमाणु होता है, लेकिन वो स्वतंत्र नहीं रह सकता। स्वतंत्र जो हमारा रहता है क्या रहता है? अणु रहता है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोर्टीन नंबर देखिए, फोर्टीन क्या कह रहा है? जल की परमाणुकता, जल की परमाणुकता कितनी होती है? तो जल का पहले सूत्र हम लोग लिख लेते हैं। जल का सूत्र क्या होता है हम लोग का, बताओ। जल के सूत्र क्या होता है हमारे यहाँ पे? एच टू ओ। क्या होता है? H two O, H two O. तो यहाँ पे देखो दोस्तों, यहाँ पे हाइड्रोजन कितना हो गया? हाइड्रोजन दो हो गया और ऑक्सीजन कितना हो गया? एक हो गया। तो जल की परमाणुकता अगर टोटल हम लोग देखें तो तीन हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर हो जाएगा राइट आंसर इसका, ठीक है, तीन। चलो पच्चीस नंबर को हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से किस यौगिक की परमाणुकता पांच है, ठीक है। तो इसमें देखिए सबसे पहले अमोनियम का जो सूत्र होता है एन एच थ्री, क्या होता है? N H three, N H three, ठीक है। और ऑप्शन बी कार्बन डाइऑक्साइड का सूत्र सी ओ टू, और कैल्शियम कार्बोनेट का सूत्र क्या होता है? C A C O three, C A C O three. और जल का सूत्र तो आप लोग को पता होगा एच टू ओ, ठीक है, यहाँ पे टू है, हाँ। तो अब यहाँ पे आप लोग को बताना है कि किसका परमाणुकता पाँच होगी। तो इसमें आप लोग कमेंट करके बताइए दोस्तों कि किसका परमाणुकता पाँच होगी। इसका ऊपर वाला क्वेश्चन को हम बता दिए थे परमाणुकता कैसे निकाला जाता है, ठीक है। चलो इसको कमेंट करके आप लोग जल्दी से बताइए। छब्बीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का सूत्र क्या होगा? तो सूत्र होगा इसका option number B, calcium hydroxide C A O H two, ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा, है ना। चलो अगर कैल्शियम कार्बोनेट पूछेगा तो सी नंबर हो जाएगा, है ना। चलो कैल्शियम ऑक्साइड पूछेगा तो ए नंबर, कैल्शियम क्लोराइड पूछेगा तो डी नंबर। हम लोग को पूछा है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, तो उस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का हमारा ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, नाइट्रिक अम्ल का आणविक द्रव्यमान कितना होगा? तो सबसे पहले नाइट्रिक अम्ल को हम लोग को सूत्र लिख लेना होगा, है ना। नाइट्रिक अम्ल का सूत्र क्या होता है? N H N O three, ठीक है, ये सूत्र होता है। तो इसका आणविक द्रव्यमान हम लोग कैसे निकालते हैं उस चीज़ को हम लोग देखें। इसका द्रव्यमान आप लोग को याद कर लेना होगा, बुक में दिया गया है, ठीक है। हाइड्रोजन का जो द्रव्यमान होता है वन होता है, नाइट्रोजन का जो होता है हमारा कितना होता है फोर्टीन होता है, और ऑक्सीजन का कितना होता है सोलह। लेकिन यहाँ पे तीन ऑक्सीजन है तो तीन से मल्टीपल कर देंगे, ठीक है। तो वन फोर्टीन प्लस सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा, और सबको जोड़ देंगे तो हमारा कितना हो जाएगा जी फोर्टीन, और आठ चार बारह, बारह और एक तेरह का तीन हो जाएगा, और चार और एक पाँच और एक छः, तो तिरसठ हो जाएगा, ठीक है। तिरसठ देखो किसमें है, ऑप्शन नंबर ए में हमारा तिरसठ है, तो नाइट्रिक अम्ल का जो आणविक द्रव्यमान होगा कितना होगा? 63 होगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। कोशिका की खोज किसने की? देखिए यहाँ पे लॉलीपॉप क्वेश्चन है ना, कोशिका की खोज किसने की तो आप लोग भी बता सकते हैं क्या है, रॉबर्ट हुक। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक कोशिकीय जीव है? तो इसका एक कोशिकीय जीव है जो हमारा पैरामीशियम है। क्या है? पैरामीशियम है, ठीक है। और, और भी क्या है हमारा एक कोशिकीय, तो कोशिका है। देखो दोस्तों यहाँ पे हम जितना भी सजीव होते हैं सब बहुकोशिकीय जीव होते हैं, ठीक है। लेकिन एक दो ऐसा जीव है जो हमारा एक कोशिकीय जीव होता है, पैरामीशियम हो गया, अमीबा हो गया, ये सब जितना भी हो गया हमारा क्या हो जाता है, एक कोशिकीय जीव हो गया। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी नंबर देखते हैं, पादप कोशिका के सबसे बाहरी परत को क्या कहते हैं? बहुत ही आसान सवाल है, ठीक है। पादप कोशिका को बाहरी परत को हम लोग क्या कहते हैं? कोशिका भित्ति कहते हैं। क्या कहते हैं? कोशिका भित्ति कहते हैं। लेकिन यही सवाल अगर उल्टा कर दे, यहाँ पे लिख दे जंतु कोशिका की सबसे बाहरी परत को क्या कहते हैं, तो कोशिका झिल्ली कहते हैं, प्लाज्मा झिल्ली उसको हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पादप का बात करें तो इसका जो बाहरी परत होता है ना, कोशिका भित्ति होता है, ठीक है। और ये जो हमारा सेल्यूलोज का बना होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? अभी देखो इसको जस्ट हम बताएं क्या कोशिका भित्ति किससे बनी होती है, सेल्यूलोज से। तो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा राइट आंसर। बत्तीस नंबर देखते हैं, कोशिका झिल्ली का कोशिका के बाहर अपने भोजन तथा अन्य पदार्थ के ग्रहण करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो कोशिका जो झिल्ली होता है बाहर से अपने भोजन को अंदर करता है, अंदर करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? इंडोसाइटोसिस कहते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसमें क्या हो जाएगा हमारा, बी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट में हम लोग देखते हैं, कोशिका में अनुवांशिक गुणों की सूचना कहाँ होती है? ठीक है, तो ये जो हमारा होता है ये गुणसूत्र में होता है, ठीक है। कोशिका के अनुवांशिक गुण की सूचना कहाँ होती है? तो गुणसूत्र में होती है। अगर पूछ जाए कि मनुष्य में कितने जोड़े गुणसूत्र पाई जाती है तो तेईस जोड़े, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाए, डी हो जाएगा। और अगर पूछ दिया कि मनुष्य में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं तो तेईस जोड़े, कितने जोड़े? तेईस जोड़े, ठीक है। चलो आगे देखते हैं हम लोग, लाइसोसोम कौन बनाता है? ठीक है, तो लाइसोसोम हमारा कौन बनाता है? तो गोल्जी का उपकरण बनाता है। कौन बनाता है? गोल्जी का उपकरण। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, किसी विशेष कार्य को करने के लिए कोशिका एक विशेष समूह बनाती है, इस समूह को क्या कहते हैं? तो कोशिका जो होता है वो एक समूह बनाता है जिसको हम लोग ऊतक कहते हैं, और यहीं पे क्या करता है, अपना एक विशेष कार्य करता है, कोई भी काम करता है, ठीक है। चलो तो इस, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। और देखो दोस्तों यहाँ पे क्या है ना, कोशिका सबसे सूक्ष्मतम इकाई है, ठीक है। और ये खुद काम नहीं करता, ये ऊतक जब बनता है तब इसका कार्य स्टार्ट होता है, ठीक है। कोशिका से ऊतक बनता है, ऊतक से हमारा क्या बनता है, अंग बनता है, और अंग से क्या बनता है, अंगतंत्र बनता है, अंगतंत्र के बाद हमारा क्या हो जाता है, पूरा बॉडी का निर्माण होता है, ठीक है। चलो छत्तीस नंबर हम लोग देखते हैं, तना के शीर्षस्थ भाग में कौन ऊतक पाया जाता है? तो विभोज्य ऊतक। क्या होता है? विभोज्य ऊतक, शीर्ष भाग में, मतलब ऊपर भाग में। अच्छा, इसमें ए और डी दोनों विभज्य ऊतक लिखा हुआ तो और दोनों ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मॉडल सेट है तो थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ होगा, लेकिन आप लोग एग्जाम में सही रहेगा, ठीक है। चलो तो विभज्य ऊतक होता है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी सेवन को, पौधे में पत्तियों द्वारा बने हुए भोजन संवहन पौधे के सभी भागों तक ऊतक करता है। कौन सा ऊतक करता है हमारा, जाइलम या फ्लोएम या विभज्य ऊतक के प्रकार में? तो यहाँ इसका ऑप्शन जो होगा किससे, पौधे में बना भोजन, यहाँ पे पत्तियों द्वारा बने भोजन, तो जो भोजन बन जाता है ना तो वो अन्य भागों तक जो पहुंचाता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, फ्लोएम कहते हैं। लेकिन क्वेश्चन थोड़ा सा अगर पलट देता है, यहाँ पे बोल दिया कि भूमि से खनिज तथा लवण को पत्तियों तक पहुंचाने वाले कौन से ऊतक होते हैं, तो वो जाइलम होता है। लेकिन यहाँ पे हम लोग को बोल दिया और भोजन जो पत्तियों से बना भोजन जो अन्य भागों तक पहुंचाता है वो क्या होता है, फ्लोएम होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं 38 को, अस्थि और मांसपेशी के जोड़ने की रचने वाली रचना को क्या कहते हैं, तो टेंडन कहते हैं। क्या कहते हैं, टेंडन। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अस्थि यानी हड्डी और मांसपेशी जहाँ पे मिलता है, दोनों मिल जाता है, ठीक है, तो वहाँ उसमें हम लोग उस जोड़ने वाली रचना को क्या कहते हैं, टेंडन कहते हैं, ठीक है। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। थर्टी नाइन नंबर क्या कह रहा है, ठीक है, नारियल के रेशे कौन सा ऊतक का बना होता है, तो ये होता है हमारा स्क्लेरेकाइमा, ठीक है। नारियल का रेशा जो होता है बहुत मजबूत रेशा होता है, और ये कौन सा ऊतक होता है हमारा, स्क्लेरेकाइमा होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका राइट क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। फोर्टी नंबर, अस्थि एक उत्तक है, तो कौन सा उत्तक है हमारा, अस्थि जो उत्तक है हमारा क्या है, संयोजी उत्तक है। क्या है, संयोजी उत्तक है, ठीक है, अभी मैं बताया, ठीक है। और अस्थि और मांसपेशी को जोड़ने वाले को क्या कहते हैं हम लोग, बताओ, टेंडन कहते हैं ना। तो ये हमारा इसका संयोजन होता है। देखो दोस्तों ये हम लोग फोर्टी नंबर क्वेश्चन फोर्टी तक हम लोग वन से फोर्टी तक पूरा क्वेश्चन को कवर करवा दिए हैं, ठीक है। इसके आने वाले वीडियो में मैं सेट टू को कंप्लीट करवा दूंगा, ठीक है। आप लोग इसको फिर से एक बार देखिए, दो बार देखिए, उसके बाद आप लोग को ये सेट पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आप लोग देखिए, ठीक है, क्योंकि आप लोग को चौदह मई से पहले एग्जाम होने वाला है, ठीक है। और अच्छे से एग्जाम दीजिए आप लोग, इसको पहले पढ़िए जल्दी से, आप, आप लोग पास टाइम है, ठीक है। चलो ठीक है, thank you.